धहर ये अपने आप में एक अद्बुत प्रसाद है मनुश्य को दिया हुआ अगर पहला पत्थर जिस समय दश्रत मांजी ने उस परवत पे मारा तो लोग उस पर हसे लेकिन उसने धहर पूरवक 20 साल पत्थर मारा तो पहाड को रास्ता छोड़के खड़ा होना पड़ा कि तू आदमी है तू जीत जा और मैं मानस पवन में खड़ा हूं मैं फिर वहीं पर आता हूं रामचरित मानस पड़िये अपनी दादी के पास बैठके अपने दादा के पास बैठके राम का धहरे देखिए राम का धहरे विश्णू का धहरे नहीं है मुझे क्षमा करें भगवान है विश्णू लेकिन वो तटस्त धहरे है आराम से लेटे हुए है ख्षीर सागर में शय्या बना के प्रेम पूरवक माता लक्षमी पैड दबा रही है उपर शेष्णाव का पन है देख रहे हैं दुनिया में चल क्या रहा है मुर्क कर क्या रहा है राम का धहरे तो जीवित रहते हुए उसी विवस्था का धहरे है राम को प्रवोक करने की एक हरकत दुनिया नहीं छोड़ी पुत्र के रूप में सोचिये वो लड़का कैसा होगा वो व्यक्ति कैसा होगा जिसका राज्या विशेक होना जा रहा है और एक सेड़ में पता चला कि वन चलो कपड़े उतारो अब ये बलकल पहनो पतनी को लो और निकलो कितना कठिन समय लेकिन राम राज्या विशेक होगा मैं राजा बनूगा इस पर प्रसंद नहीं है और मुझे वनवास मिलकिए इस पर दुखी नहीं है यही राम होना है लोग समस्ते जंगल में पोस्टिंग लोग समस्ते लोग समस्ते वahaan काम करना है तो कैसे काम होगा क्या है श्री राम कायोए और जब जंगल जाकर लोटे तो मर्यदा पूरशुतम भगवान राम करें इस पूरी यात्रा ने ने अगरवान मनाया इस धेरे ने इन भगवान मनाया और अदू जाना अप्मान करके कोई चला जाता है वो धहरे के साथ मुस्कुराते रहते हैं उनकी पतनी का हरण हो जाता है उसके बाद भी धहरे पूरवक पुरी विवस्था करते हैं और एक बात सोचना आप सब लोग राम मैं अक्सर इस बात पर बहुत अंदर तक थिल रहता हूं राम अयोध्या से चले उ हिंदुस्तान में जो कुछ भी बड़ा था उन्हीं क्या पैदा हुआ इक्ष्वाकू, अज, रगू, दिलीप, पुर्रवा, ययाती, नहुष, दश्रत, सब बड़े आद्मी उन्हीं क्या भारत का नाम जिस पर रखा गया वे भी उन्हीं क्या पैदा हुए भरत, सब उन् मिलने आना चाहते होंगे, राम उनसे साहता भी ले सकते थे, जिस पंचवटी में मा सीता का हरण हुआ है, वो तो उनकी नंदसाल के बिल्कुल बगल में है, कौशल प्रदेश में, राइपूर में, वो बिल्कुल बगल में थे, वो अपने नाना से कह सकते थे, अपने मामा से कह सकते थे कि सاحa बहुत जरां मेरी साहता करो मेरी पथ मेरे पत्नी का प्रैन हो गया, शेना देदो जरा में चलूंगा उनने ऐसा नहीं किया भी एक राजा को अपने साथ नहीं लिया उनने रास्ते भर आप जैसे और हम जैसे लोगों को साथ लिया किनको सामान्य वंचितों को, दलितों को, उन्हेंने वनवासियों को साथ लिया, उन्हेंने मलाहों को साथ लिया, उन्हेंने माशबरी का आशिरवाद लिया, उन्हेंने केवट को साथ लिया, उन्हेंने वंचित सुग्रीव को कले लगाया, क्योंकि वो जानते थे कि जिस अन को तो शेहस्वाव भी राचुका था रावन कोई ऐसा अर्जेंटीना नहीं था ऐसा ब्राजील नहीं था कि हनाना मुश्किल था उसको तो हरा चुके थे दोनों बाली तो उसको अपने बगल में दबाकर और उसने किले की दिवार का चक्कर लगा दिया था बाली ने जब हनुमान को बाधा है और हनुमान से रावन ने का कि तुमुझे जानता नहीं मैं कौन हूँ तो हनुमान ने क्या का हाँ जानता हूँ वो बाली वाला मैंने सुना था आपकी लडाई बहुत आप परचे मेरा आप से हनुमान ने क्यों कहा ताकि उसका confidence लूज हो लेकिन भगवान जब बाली और सुग्रीव के जनपद में पहुँचे तो उन्होंने बाली का साथ नहीं दिया उन्होंने वंचित को चुना वो उसके साथ खड़े रहे जिसका अधिकार छीना गया जिसका राज्य छीना गया जिसकी पतनी तारा का बलात अपरहन किया गया है और उन्होंने बाली का व्यद किया जबकि बाली भी उनका प्रशंशक था उनका भक्त था मरते समय बाल लगने के बाद प्रणाम की मुद्रा में बाली ने पूछा है भगवान से मैं बैरी सुग्रीव पियारा अवगुन कवननात मुही मारा मैं बैरी हो गया सुग्रीव आपका प्यारा हो गया मुझ में ऐसा कौन अवगुन था मुझे मार दिया तो राम ने उसको उत्तर दिया कि अनुज वधु, भगिनी, सुतनारी छोटे भाई की पत्नी, भगिनी, भेन सुतनारी, बेटे की पत्नी सुन सथ, कन्यासम एचारी है मूर्क, ये चारों बेटी के बराबर होती है, इन्हें कुदश्ट इन्हें गंदी दश्टी से जो देखता है, उसका वद करने में पुण्य मिलता है, पाप नहीं होता है, ये उसको उत्तर दिया उन्हें भगवान अगर भगवान की विजए अपने लिए होती, अगर धहरे ना होता तो वो बाली को लेकर चल देते, बाली हरा चुका था, उन्हें का लिए बाली तू नहीं चाहिए, तू नालायक है, तू ने इस छोटे भाई को मारा है, इसकी पत्नी कारण किया, मैं तेरा तो वद तो राम ने क्या किया, राम के साथ जितने लोग हैं, राम का धहर यादबुत है, और यहाँ जो अध्यापा के उनसे निवेदन है, राम की लीडर्शिप क्वालिटी अदबुत है, राम ऐसे ही राम नहीं बने है, मत पढ़िये हिंदू होकर, इस परिसर में बहुत सारे इ डेवलप करते हैं, उसे इंस्ट्रेक्ट नहीं करते हैं, उन्होंने सुग्रीव की क्वालिटी को डेवलप किया, एक ऐसा डिप्रेस आदमी, जिसका जिसकी पतनी का हरण हो गया, इसका राज्य छीन ले गया, भाई ने लात मार के भगा दिया, उसको उन्होंने कल्टिवे आज हम लीडर्शिप डेवलपमेंट की बात करते हैं, उम ड्राइवर को एक जगे भेजते हैं, सामान लेने के लिए पांच बार बताते हैं उसे, क्योंकि हम उस पर भरोसा नहीं है, हम उसकी लीडर्शिप डेवलप नहीं होने देना चाहते हैं, राम लीडर्शिप डेव जाना आग लगा देना, आग लगाना मतलब वो राम का विजिटिंग कार्ड दे के आए. मतलब बता के आए वो, कि जो आ रहा है हम उसका कार्ड है. मैंजमेंट का बैस सुधारन है, हनुमान. एम्पलोयर का एक रुपिया करच नी कराते हो. एक पैसा नहीं. अगवान ने का कि वहाँ जाओ, खुदी, मतलब खुदी टेक ओफ, खुदी लेंडिंग. और सारा पैसा हनुमान का, उसका रावन का. भई अनुमान जवरदस्ती गिरफतार हुए, स्वेम में देखने के लिए कि कौन है, तो का गया भई इसकी बानर को पूछ से बहुत प्यार होता है, इसकी पूछ पर कपड़ा बांदो, कपड़ा किसका, रावन का. बोले इस पर तेल लगा हो, तेल किसका, रावन का. जली किसकी? बेस्ट एंप्लॉई, सर्वसेष्ट व्यक्ति, कोई ना लुकर नहीं. भगवान नाम के जीवन में जो दो कठिन समय आया हैं, दोनों में उन्हीं पार लगाई. उनसे का गया कि मेरा भाई ये बीमार है, सोचो, राम पर कैसी बीती होगी? भगवान नाम के जीवन का सबसे कठिन रात वो है, जब उनके भाई को मूर्चा आई. उस रात राम कितने भी पीश्वर हो, मनुष्य रूप में जी रहे थे, मन में ये तो आयो गिया, रयुद्ध्या जाके क्या कहूंगा? पतनी कहाँ अपरन हो गया, भाई कहाँ युद में मारा गया, ऐसे समय में हनुमान काम आए, और हनुमान गए, वहाँ कन्फूजन हो गया कि कौन सी जीवनी बूटी, मेडिकल स्टोरी लिया आए पूरा, भई इसमें से देखलो कौन सी है, तो दो बाते हुई, पहली हुई जिग्यासा, दोसरी हुई धैर्य, तीसरी हुई आपको क्राफ्ट करने वारे लोगों में कि आप लीडर्शिप डेवलप करेंगे, आपके अंदर नेत्रत्वी की क्षमता डेवलप हो, और नेत्रत्वी की क्षमता का सिक्षा से कोई मतलब नहीं है, मैंने निजी रूप से अंदोलन किया उनके नित्रत्व में, और मैंने तथा का सिक्षा बहुत बड़े पड़े लेके के साथ राजिनिती करी है, नित्रत्वक्षमता का पड़ाई लिखाई से को मतलब नहीं है, नित्रत्वक्षमता पैदा करना आपकी आत्मा की शुचिता पर निरभर है, आपक आरती जादा ना होने लगे और हमारे यहां तो मराठी में एक कथा भी आती है प्रतम नागरिक पर दूब गया तो उनने लगा यार आसपास कोई देख नहीं ले कि हमारे नाम पर काम चला है और हमारा खुद गई नहीं तेरा तो उनके मूपर एक बड़ी लज्जा की संकोच की रेखा आई तो उनने नल नील की तरफ देखा तो नल ने कहा कि प्रभू आप छोड़ दीज जिस पत्थर को स्वेम राम ने त्याग दिया उसे कौन उपारने वाला है भाई तो लीडर्शिप इस बात से निर्भर होती है कि आप इस बात में कितना विश्वास करते हैं कि इश्वर द्वारा तेह किया गया मेरा भाग्य किसी मनुष्य के निबटाने से खतम करने से ब बढ़ेगा न गटेगा